और दोस्तों आप लोग कैसे हैं? तो आज हम नेक्स्ट एपिसोड में आगे बढ़ते हैं। अभी पिछले एपिसोड में हमने देखा कि टू पॉइंट से होकर जाने वाली लाइन का इक्वेशन कैसे निकालते हैं। तो मैं एक बार आपको फिर रिवीजन करा देता हूँ। Point P और Point Q दो पॉइंट हैं जिनके coordinates x one y one z one और x two y two z two हैं। ठीक है, अगर इन पॉइंट्स को पोजीशन वेक्टर के तौर पर लिखा जाए और उनका एक नाम दिया जाए ए वेक्टर, तो आप इन पॉइंट को ऐसे लिख सकते हैं A vector equal to O P, जो पी पॉइंट का मतलब है पोजीशन वेक्टर, तो Point P के कोऑर्डिनेट हैं x one y one z one and हम उसको ओरिजिन के रिस्पेक्ट में ले रहे हैं पोजीशन वेक्टर, तो उसका आ जाएगा position vector x one i y one j cap plus z one k cap. Similarly Q point का position vector x two i plus y two j plus z two k. ये हमारे दोनों पॉइंट के पोजीशन वेक्टर हो गए। तो इन दोनों पॉइंट को मिलाने वाली जो लाइन है, लाइन एल, उसका हमने नाम एक एल दे रखा है। तो एल पर अगर कोई एक वेरिएबल Point आर लेते हैं जो कि इस लाइन का लोकस बताएगा, तो अगर उस आर का कोऑर्डिनेट एक्स वाई जेड लेते हैं जिसका कि हमें लोकस निकालना है, तो उस पॉइंट का एक position vector R vector in the terms of the R vector, ऐसे ही एक नाम देते हैं आर वेक्टर, जो कि पोजीशन वेक्टर होगा Point आर का, जो कि वेरिएबल है एक्स आई वाई जे और प्लस जेड के। ये कोई एक पॉइंट है उस लाइन पर। तो लाइन का इक्वेशन हमको क्या मिला था? लाइन का इक्वेशन हमको मिला था R minus J R vector minus A vector equal to lambda B minus A vector, और इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो R minus B vector equal to lambda B minus A vector. ठीक है, तो लाइन का इक्वेशन ये मिला था in the terms of the vector where lambda is the any scalar quantity. और आइदर आप इसको ऐसे भी लिख सकते थे x minus x one upon x two minus x one equal to y minus y one upon y two minus y one equal to z minus z one upon z two minus z one, either ऐसे। और आप चाहें तो यहाँ पर x two x two x two भी लिख सकते हैं, कोई फ़र्क पड़ने वाला नहीं है। एक्स टू माइनस इस वाले इक्वेशन का यूज करके Y minus y two upon y two minus y one equal to Z minus Z two upon Z two minus Z one. तो ये आपके लाइन इक्वेशंस आ गए, ये आपके लाइंस इक्वेशन आ गए। तो चाहे आप वेक्टर फॉर्म में लिखना चाहो तो ऐसे ऐसे लिख लो, चाहे कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स के टर्म में लिखना चाहो तो ऐसे लिख सकते हो। तो ये आपकी लाइन इक्वेशन आ गई जो टू पॉइंट्स पी और क्यू से होकर जाती है, जिसके coordinates x one y one z one और x two y two z two. आपने इतना सीखा था, ओके। तो अब एक चीज़ बताओ कि अगर हमसे कोई पूछे कि इस लाइन की डायरेक्शन क्या होगी, तो जो लाइन की डायरेक्शन है वो वही है जो पी क्यू टू पॉइंट्स को मिलाने वाली लाइन की डायरेक्शन है। ये जो लाइन है वो पी एंड क्यू से होकर जा रही है, तो इसकी जो डायरेक्शन होगी वो इन जो, जो डायरेक्शन केवल पी क्यू की होगी वही पूरी लाइन एल की होगी। हम्म? तो P Q vector is nothing but B minus A vector और nothing but x two minus x one I plus y two minus y one J plus z two minus z one K. तो पी क्यू जो टू पॉइंट्स हैं उनको मिलाने वाली जो लाइन है उसका जो वेक्टर होगा वो ये होगा। उस वेक्टर को के डायरेक्शन रेशियोज, डायरेक्शन रेशियोज किसी भी वेक्टर के डायरेक्शन रेशियोज उसके आई जे के के कंपोनेंट होते हैं, ये हम बहुत पहले आपको बता चुके हैं। तो ये इसके डायरेक्शन रेशियोज हैं। अगर आप लाइन इक्वेशन देखें तो जो लाइन आएगी एक्स माइनस, अगर उसकी जब भी आप ये लाइन बनाएंगे, जैसे मान लो आपका कोई इक्वेशन पहले से दिया हो कि किसी लाइन का इक्वेशन इतना है, ऐसे कोई और वैल्यू रख लो प्लस फोर, गंदा हो जाता है छूने से उंगली से। जैसे ये कोई लाइन दी हुई है तो x two minus x one ऐसे करके आप सब कंपेयर कर सकते हैं। तो ये जो हैं नीचे वाले x two minus x one, x two minus x one, y two minus y one, ये डायरेक्शन रेशियोज, ये उस लाइन के डायरेक्शन रेशियोज हैं। अभी मैं जस्ट आपको ऐसे ही एग्जांपल देकर बताया कि कैसे देखते हैं। तो x two minus x one, y two minus y one, z two minus z one direction ratios हो गए उस लाइन के। तो उसकी जो डायरेक्शन होगी वो पी क्यू कैप होगी। लाइन की जो डायरेक्शन होगी वो कुछ न, वो वही होगी जो पी क्यू लाइन की डायरेक्शन होगी।
तो P Q cap is nothing but P Q upon P Q vector का मॉड आप जानते हैं, चाहो तो उसको ऐसे लिख लो B minus A upon B minus A का मॉड, और चाहे ये तो आपका जस्ट इस फॉर्म में हो गया, और चाहे तो आप इस आई जे के के फॉर्म में लिखिए तो एक्स टू माइनस पहले वेक्टर लिखिए पी क्यू वेक्टर मीन्स ये, और plus Z two minus Z one के अपॉन उसका मैग्नीट्यूड। तो अगर हमको टू पॉइंट्स पता हैं वही पी और क्यू, तो हम उस लाइन की डायरेक्शन निकाल लेंगे, उससे जाने वाली लाइन की डायरेक्शन निकाल लेंगे, क्योंकि उससे जाने वाली लाइन की डायरेक्शन वही होगी जो केवल पी क्यू की डायरेक्शन होगी। ठीक है, तो ये आ गई आपकी डायरेक्शन उस लाइन की। और हम जानते हैं कि किसी यूनिट वेक्टर को डायरेक्शन कोसाइन में भी लिखा जा सकता है, ऐसे, ये भी आप पढ़ चुके हो। किसी भी यूनिट वेक्टर को, तो हम मान लो पी क्यू का यूनिट वेक्टर यानी उस लाइन का जो, जो इस लाइन का जो यूनिट वेक्टर है वो ये है। डायरेक्शन भी कह सकते हो यूनिट वेक्टर को, और यूनिट वेक्टर को direction cosines L M N के फॉर्म में ऐसे लिखा जाता है, where L square plus M square plus N square equal to one, ये हम बहुत पहले पढ़ा चुके हैं। और उसको आप ऐसे भी लिख सकते हो cos theta X I plus cos theta Y J plus cos theta Z K, where theta x, theta y and theta z are the angles formed by the line. उस लाइन द्वारा जो एल लाइन है टोटल, या कह लो पी क्यू, चूँकि पी क्यू लाइन का डायरेक्शन एल लाइन पूरी लाइन का क्या डायरेक्शन सेम है, तो वो लाइन एक्स वाई और जेड एक्सिस से अगर अलग अलग angle theta x, theta Y और थीटा जेड बनाए, जो एल लाइन है वो एक्स से थीटा मान लो जहाँ पर कट करे एक्स लाइन को, एक्स एक्सिस को, तो वहाँ से अगर थीटा एक्स बनाए, जहाँ पर वाई एक्सिस को कट करे उससे थीटा वाई एंगल बनाए वाई एक्सिस से, और जब ये थीटा और जब ये जेड एक्सिस को कट करेगा जेड एक्सिस को, तो मान लो ये लाइन एल जेड एक्सिस से थीटा जेड एंगल बनाती है, तो डायरेक्शन को ऐसे भी आप लिख सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ से आपको डायरेक्शन कोसाइंस, और इसको थोड़ा ऐसे कर देते हैं, और direction cosines L M N कह लो या फिर एंगल आप डिटरमाइन कर सकते हैं। तो ज़रा कंपेयर कर लीजिए, तो L equal to cos theta x कह सकते हैं आप, वो आ जाएगा आपका x two minus x one upon under root वही एक्स नीचे वाला part y two minus y one का whole square plus z two minus z one का whole square. Similarly M equal to cos theta x direction cosines Y sorry y y axis से जो एंगल बनाएगी लाइन वो आ जाएगी आपकी y two minus y one upon वही under root x two minus x one का whole square plus y two minus y one का whole square plus z two minus z one का होल स्क्वायर। ये है क्या ये magnitude? It is nothing but केवल पी क्यू की लेंथ, ओनली पी क्यू। जब आप P Q only P Q निकालेंगे यानी पी क्यू उन्हीं दो पॉइंट की लेंथ, केवल न्यूमेरिकल लेंथ और पी क्यू वेक्टर का मैग्नीट्यूड, तो वही ये चीज़ वही डिपेंड मतलब बता रही है। और similarly N equal to cos theta y equal to z two minus z one upon under root x two minus x one का whole square plus y two minus y one का whole square plus z two minus z one का होल स्क्वायर। ऐसे भी लिख सकते हो और ऐसे भी लिख सकते हो, बहुत शॉर्ट में अपॉन पी क्यू एम और cos theta y equal to y two minus y one upon P Q, दोनों पॉइंट के बीच की दूरी, और N equal to cos theta y, cos theta z, sorry cos theta z axis से एंगल, तो वो आ जाएगा आपका z two minus z one upon P Q. इस तरह से भी आप डायरेक्शन कोसाइंस निकाल सकते हैं। बस आपको वैल्यू रखनी होती है, जो भी आपको इक्वेशन दिया हुआ है तो उस, या जो भी आप निकालें इक्वेशन उससे कंपेयर करके आप डायरेक्शन कोसाइंस और एंगल्स से सब निकाल सकते हैं। ठीक है, ये सिर्फ शॉर्ट में हमने पी क्यू पी क्यू लिख दिया, पी क्यू ही है वो जो ये इतना बड़ा जो लिखा है ना, ये under root x two minus x one square, ये पूरा वो क्या है, वो पी क्यू की लेंथ ही है, तो है पी क्यू की लेंथ। तो इस तरह से हम जान गए कि दो पॉइंट से होकर जाने वाली लाइन का इक्वेशन क्या होता है, वो कैसे निकालते हैं, और उस लाइन की डायरेक्शन, उस लाइन द्वारा बनाए गए एक्स वाई जेड एक्सिस से अलग-अलग एंगल, और है ना, या कह लीजिए डायरेक्शन कोसाइंस, ये सब हमको अच्छे से पता हो गया। मैंने मतलब हमने पूरे दो पॉइंट से जाने वाली लाइन के बारे में अच्छी तरह से, पूरी तरह से मतलब सीख लिया। अब हम आपको मिलेंगे नेक्स्ट एपिसोड में, जिसमें कि हम आपको बताएंगे कि दो लाइंस अगर हमारे पास हैं तो उनके बीच की डिस्टेंस कैसे निकालते हैं। वो लाइंस हमारी पैरेलल भी हो सकती हैं, वो लाइंस हमारी पैरेलल नहीं भी हो सकती हैं, वो लाइंस हमारी अलग-अलग डायरेक्शन में भी जा रही होती हैं। ऐसे देखो, ये लाइन इधर जा रही, मेरे हैंड देखो, ये लाइन इधर जा रही, ये लाइन इधर जा रही है, हैं? वो पैरेलल भी नहीं है, मतलब पैरेलल भी नहीं है, अलग-अलग डायरेक्शन में है। और अलग-अलग डायरेक्शन में हो सकता है पैरेलल हो, हो सकता है ना भी हो। जैसे ये देखो, ये इधर, वो डायरेक्शन उधर, हैं? ये थोड़ा प्लेनर प्लेनर टाइप का था, ये मतलब प्लेनर नहीं दिख रही है। मतलब इस टाइप से जो भी लाइंस हैं, अभी हम आपको समझाएंगे अच्छी तरीके से, तो हम उनके बारे में स्टडी करेंगे। तो आपका ये एपिसोड नंबर चार पूरा होता है। इनकी प्रॉब्लम्स जब अपना, जब अपना पूरा लाइंस एपिसोड ख़त्म हो जाएगा, जब हम लोग लाइंस के बारे में सब कुछ सीख जाएंगे, तब हम प्रॉब्लम्स करेंगे अच्छे से, ठीक है। तो अभी आप थ्योरी पर ध्यान दीजिए, अभी आप कॉन्सेप्ट पर ध्यान दीजिए, ठीक। चलो मिलते हैं, ठीक है ना, चलो मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड, एपिसोड नंबर फाइव में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।